नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है शशिकांत पंडित और आपका स्वागत है Moonstone Classes में। तो इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग कंटिन्यू करेंगे क्लास टेंथ की मैथमेटिक्स की रिवीजन सीरीज़ और ये मैथमेटिक्स रिवीजन सीरीज़ की चौथी वीडियो है। इससे पहले कि अगर आप तीन वीडियोस नहीं देखें तो उसे ज़रूर देखिएगा, क्योंकि आपके जो फोर्थ कमिंग बोर्ड एग्जाम्स हैं उसमें बहुत बहुत हेल्प करेगा। उसमें मैंने सब तरह के क्वेश्चन, चाहे वो एमसीक्यू हो, असर्शन रीजनिंग हो, two marks, three marks, four marks, सारे ही टाइप ऑफ क्वेश्चन हमने डिस्कस किए हैं। और साथ ही साथ रिवीजन सीरीज़ में मैंने साइंस एंड सोशल साइंस का भी वीडियोस बहुत सारे डाल चुका हूँ, तो आप उसे भी देख लीजिएगा। उसका जो प्लेलिस्ट है उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स साथ ही साथ पिन कमेंट में मिल जाएगा। इस वीडियो में हम लोग लगभग 20 क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे जो कि सारे ही एमसीक्यू बेस्ड होंगे, तो अंत तक ज़रूर देखिएगा और अगर अच्छा लगे वीडियो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। और एक इम्पॉर्टेंट मैं कहना चाहता हूं कि अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो कॉपी पेन लेकर बैठ जाइए, जिस रफ कॉपी जिसमें आप ये क्वेश्चन सॉल्व कीजिएगा। तो इस तरह से सॉल्व कीजिएगा, पहले क्वेश्चन देख लीजिए और वीडियो को पॉज कर दीजिए और खुद से सॉल्व करने की कोशिश कीजिए। अगर और उसके बाद आप आंसर मैच कर सकते हैं, मेरे आंसर से मैच हो जाएगा, बहुत अच्छा है, आपका प्रोग्रेस भी पता चल जाएगा, आपकी प्रैक्टिस भी हो जाएगी। तो उस तरह से इस वीडियो को देखिएगा। तो सबसे पहला क्वेश्चन देख लेते हैं कि if minus one to the power n plus minus one to the power four n is equal to zero, then n क्या होगा? Any positive, any negative integer, any odd natural number और एनी इवन नेचुरल नंबर। तो हम लोग अगर एनी पॉजिटिव लेते हैं, एन का वैल्यू अगर वन ले लेते हैं तो क्या होगा? तो इसका जो वैल्यू आएगा ये पूरा इक्वेशन का, वो हो सकता है अगर एन लेंगे तो हमारा वैल्यू ज़ीरो आए, या फिर एन अगर हम लोग टू ले लेते हैं तो ये ज़ीरो नहीं आएगा, है ना, तो ये ज़ीरो नहीं आएगा। तो कोई भी पॉजिटिव नंबर लेंगे तो हमारा वैल्यू हमेशा ज़ीरो नहीं आएगा, हमेशा ज़ीरो आना चाहिए। तो पहला ऑप्शन नहीं होगा। सेकंड जो है नेगेटिव इंटीजर अगर हम लोग लेंगे, एन का वैल्यू अगर मान लेते हैं माइनस वन लेके करते हैं या कोई भी नेगेटिव इंटीजर लेके करेंगे तो भी हमारा आंसर ज़ीरो नहीं आएगा, ठीक है। फिर तीसरा ऑप्शन है कि एनी ऑड नेचुरल नंबर। हाँ, अगर हम लोग कोई भी ऑड नेचुरल नंबर जैसे वन ले लेते हैं या फिर थ्री ले लेते हैं या फिर फाइव ले लेंगे, अगर ऐसे करके लेंगे तो हमारा आंसर हमेशा ज़ीरो आएगा, ठीक है। तो देख सकते हैं अगर हम लोग वन लेते हैं तो मान लेते हैं minus one to the power one plus minus one to the power four into one that is four, ठीक है। तो ये क्या होगा, minus one to the power one minus one ही होगा, और ये क्या हो जाएगा, प्लस वन हो जाएगा। तो माइनस वन प्लस वन क्या हो जाएगा, तो ये ज़ीरो हो जाएगा, है ना। तो कोई भी ऑड नंबर अगर लेते हैं, इसके जगह अगर हम लोग थ्री ले लेते हैं तो उसमें भी क्या होगा, माइनस वन और इधर में क्या हो जाएगा, ये बारह हो जाएगा, ठीक है। तो ये भी फिर प्लस वन ही होगा, तो अगेन it will come zero, ठीक है। तो एनी ऑड नेचुरल नंबर लेने से ही हमारा ज़ीरो आएगा। आप even number, even natural number लेके कर सकते हैं, वो ज़ीरो नहीं आएगा हमेशा।
तो आपको बस पता करना है कि कौन सा आएगा। तो ऑब्वियसली ऑप्शन नंबर सी जो है हमारा करेक्ट आंसर होगा। आप सारे ही वैल्यूज पुट करके चेक कर सकते हो, ऑप्शन सी ही आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं। यह है ट्रिग्नोमेट्री से क्वेश्चन, बहुत आसान सा है कि tan square 45 degree minus cos square 30 degree is equal to x sine 45 degree cos 45। X की वैल्यू जस्ट हमें फाइंड आउट करना है। तो हम लोग tan 45 की वैल्यू क्या होती है, तो tan 45 की वैल्यू होती है वन, वन का square minus cos square thirty, cos 30 का वैल्यू क्या होता है तो रूट थ्री अपॉन टू और स्क्वायर हो जाएगा, is equal to what x. Sine 45 का वैल्यू क्या है one upon root two, cos 45 का भी वैल्यू क्या है वन अपॉन रूट टू, ठीक है। तो इधर में क्या हो जाएगा one minus three by four और राइट हैंड साइड में हो जाएगा एक्स वन बाई टू हो जाएगा, ठीक है। तो इधर LCM four minus three that is one is equal to x one by two, तो एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी, तो ये टू बाई फोर हो जाएगा दैट इज हाफ। तो x की वैल्यू क्या आ जाएगी half, that is option number A is our correct answer, ठीक है। तो आप मैच कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्ड देखते हैं। The ratio of the total surface area to the lateral surface area of a cylinder, ठीक है, सिलेंडर की बात की जा रही है तो लैटरल या कर्व सरफेस एरिया, तो ये ऐसा सिलेंडर होता है ना, जब मैंने पढ़ा रहा था तो मैं बताया था कि कर्व, जो कर्व सरफेस एरिया होता है बस ये ये वाला पार्ट होता है, जिसका फॉर्मूला मेनली क्या है, तो उसका फॉर्मूला है कर्व्ड सरफेस एरिया का टू पाई आर एच, ठीक है। और टोटल सरफेस एरिया में क्या हो जाएगा, तो अपर वाला सर्कुलर पोर्शन और नीचे वाला सर्कुलर पोर्शन ये दोनों ही ऐड हो जाएगा। तो इसका होता है पाई आर स्क्वायर, इसका होता है pi r square, that is two pi r square हो गया, ठीक है। तो two pi r square this is what total surface area है ना। तो टोटल सरफेस एरिया हम लोग कॉमन क्या ले सकते हैं, तो टू पाई आर कॉमन ले सकते हैं, एच प्लस आर बन जाएगा, ये हमारा टोटल सरफेस एरिया होगा। और लैटरल सरफेस एरिया का रेशियो क्या है, तो टू पाई आर एच, ठीक है। तो दोन, दोनों में ही क्या है टू पाई आर कॉमन है, तो ये कैंसिल आउट हो जाएगा, बचेगा क्या h plus r divided by h, ठीक है। तो एच कितना है, एच दिया हुआ है ट्वेंटी सेंटीमीटर, आर दिया हुआ है eighty centimetre, divided by h that is twenty, तो twenty plus eighty hundred, hundred by twenty that is five by one, ठीक है। तो option number D is our correct answer, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर्थ पे चलते हैं। दिया है the probability of getting hundred one marks in out of hundred marks, ठीक है। तो ये बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, क्लास सेवन एट का बच्चा भी कर सकता है।
और ऐसा क्वेश्चन cbse class 10th में क्यों देता है? तो हर क्वेश्चन टफ नहीं बना सकता या अबव एवरेज नहीं दिया सकता। कुछ क्वेश्चन ऐसे होंगे जो हर बच्चा ही कर सके, अटेम्प्ट कर सके और एक बेसिक पासिंग मार्क्स आ सके। तो कुछ क्वेश्चन बहुत बहुत ईजी रहेंगे और, और क्या होगा, खुद सेल्फ डाउट होने लगेगा कि इतना इजी क्वेश्चन कैसे दे दिया गया है, तो आप उस चक्कर में गलती कर सकेंगे, गलती कर देंगे। तो ओवर थिंक बिल्कुल मत कीजिएगा, जो आंसर होगा वही आपको करना है, ठीक है। हंड्रेड वन आउट ऑफ हंड्रेड कभी मिल सकता है क्या? वो कभी नहीं हो सकता, वो इम्पॉसिबल इवेंट की बात की जा रही है। तो इसका answer option number C that is zero ही होगा। जैसे केस में अगर देख सकते हैं, जैसे लूडो की जो डाइस होती है, डाई होती है, उसमें क्या होता है, छः ही होते हैं मैक्सिमम, तो छः ही होते हैं। तो क्या उसमें सात आ सकता है? नहीं आ सकता है, इम्पॉसिबल इवेंट है। उसी तरह से हंड्रेड में से कभी भी हंड्रेड वन तो नहीं आएगा। तो option number C is our correct answer, that is impossible event वाला। फिर क्वेश्चन नंबर फिफ्थ, ये सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस टाइप ऑफ क्वेश्चंस आने के बहुत बहुत चांसेस रहेंगे, ठीक है। तो दिया गया क्या, the ratio in which the line, ये इक्वेशन दिया हुआ है, divides the segment joining the point one comma three and two comma seven, ठीक है। तो ये बहुत कंफ्यूजिंग है और ये मैक्सिमम स्टूडेंट इसका आंसर या तो स्किप कर देंगे या गलत निकालेंगे। तो बेसिकली एक लाइन सेगमेंट है और उनके कोऑर्डिनेट्स दिए गए हैं। मान लेते हैं ये कोऑर्डिनेट ए है और ये बी है, ठीक है। और एक लाइन है, ये लाइन का इक्वेशन जो कि एक पर्टिकुलर पॉइंट से जाता है, ठीक है। मान लेते हैं इस पॉइंट से जाता है, सी पॉइंट से जाता है, ठीक है। तो हमें हमें क्या निकालना है, हमें रेशियो निकालना है। तो मान लेते हैं रेशियो भी के इज टू वन, ठीक है, के इज टू वन, और ए का कोऑर्डिनेट क्या दिया गया, वन बाई थ्री मैंने मान लिया है, और बी का कोऑर्डिनेट टू कॉमा सेवन, ठीक है। और सी का जो कोऑर्डिनेट है वो मान लेते हैं एक्स कॉमा वाई, ठीक है। तो हम लोग सी के कोऑर्डिनेट्स निकालेंगे तो सी के एक्स कोऑर्डिनेट क्या होगा, फॉर्मूला हम लोग लगाएंगे तो क्या आएगा, two K plus one divided by K plus one, ठीक है। एंड वाई कोऑर्डिनेट क्या आएगा, तो seven K plus three divided by K plus one, ठीक है, ये हमारा आ गया। बट जो सी पॉइंट है, ये सी पॉइंट जो है उसको ये जो इक्वेशन वाला लाइन है ये कट कर रहा है, तो हम लोग इस इक्वेशन में वैल्यू पुट करेंगे। ये जो x और y की वैल्यू है वो इस इक्वेशन में, that is three x plus y minus nine is equal to zero, ठीक है। तो थ्री एक्स क्या है हमारा, two K plus one divided by K plus one, फिर plus y that is plus seven K plus three K plus one, और इधर में minus nine is equal to zero. बस अब इसी को हमें सॉल्व करना है, ठीक है।
तो एलसीएम क्या हो जाएगा, नीचे k plus one k plus one है और इधर में आ जाएगा ये, तो ये जो हमारा राइट हैंड साइड है वो तो जीरो ही रहेगा क्योंकि k plus one into zero तो जीरो ही होगा, ठीक है। तो इसको जस्ट हम लोग सॉल्व करेंगे तो क्या होगा, six k plus three plus seven k plus three और ये नाइन से मल्टीप्लाई होगा तो माइनस नाइन के, ठीक है, minus nine k minus nine is equal to zero, ठीक है। तो सिक्स के सेवन के हो गया तेरह के, एंड तेरह के माइनस नाइन के कितना हो जाता है, तो ये होगा फोर के। फिर three plus three six, six minus nine कितना हो गया, तो minus three that is equal to zero. तो four k is equal to what, three k is equal to what, three by four. तो रेशियो हमारा निकल गया ना, के का वैल्यू आ गया हमारा थ्री और three by four that is ये फोर हो जाएगा और ये थ्री हो जाएगा, ठीक है। तो ये वाला हमारा निकल गया आंसर, देख सकते हैं ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। तो बहुत अगर ध्यान से नहीं करेंगे तो आपका आंसर बी भी निकल सकता है, फोर बाई थ्री। तो आंसर जो होगा वो option number A is our correct answer, ठीक है। ये थोड़ा कॉम्प्लेक्स क्वेश्चन था, लेकिन ये क्वेश्चन ऐसा क्वेश्चन ट्वेंटी मार्क्स के क्वेश्चन जो एमसीक्यू है उसमें से दो तीन क्वेश्चन ऐसा दिया जाएगा जिसमें आपको बहुत ज़्यादा इसमें आपको करना पड़ेगा, ठीक है। काफ़ी लेंदी भी हो सकते हैं, काफ़ी वन मार्क्स के लिए काफ़ी लेंदी हो गई है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर हम लोग पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स। ये भी बहुत आसान है, स्टैटिस्टिक्स है कि मीडियन दिया गया है, मीन दिया गया है, वैल्यू ऑफ द मोड. बहुत आसान सा क्वेश्चन है, अगर आपको फॉर्मूला पता है, इन तीनों का रिलेशनशिप पता है मीन मीडियन मोड का, तो ये क्वेश्चन बहुत आसानी से हो सकता है। तो रिलेशनशिप क्या है मीन मीडियन मोड का, तो mode is equal to what, three median minus two mean. बस यही फॉर्मूला अगर आपको पता होगा तो आसानी से कर सकते हैं। तो three median means three into one thirty seven minus two mean that is one thirty seven point zero five, ठीक है। अब हम लोग इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा one one four one and minus ये हो जाएगा two seventy four point one zero, ठीक है। और माइनस करेंगे तो पॉइंट नाइन ज़ीरो और इधर में सिक्स वन थर्टी सिक्स, तो ऑप्शन नंबर बी जो है हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो बस अगर आपको ये रिलेशनशिप पता होती, ये फॉर्मूला पता होता तो बहुत आसानी से कर सकते हैं। तो कुछ क्वेश्चन तो ऐसे ही होंगे जो फॉर्मूला बेस्ड ही होंगे। फिर क्वेश्चन नंबर सेवन चल जाते हैं कि how many terms are there in the arithmetic series, ठीक है। तो ये कितने टर्म्स है, तो ये छोटा, ये बहुत ज़्यादा लंबा नहीं है, हम लोग इसको मैनुअली भी काउंट कर सकते हैं। तो बहुत स्टूडेंट जिनको फॉर्मूला पता नहीं होगा, ट्रिक पता नहीं होगा, तो मैनुअली काउंट करने लगेंगे और उस चक्कर में उनका आंसर रॉन्ग भी हो सकता है। अगर ये 75 के जगह में अगर दे दिया होता दो सौ सत्तर, दो सौ पचहत्तर, तब क्या करते, मैनुअली काउंट करते। ये तरीका बिल्कुल गलत हो जाएगा और आंसर जो होगा वो इनकरेक्ट आएगा, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग को क्या करना होगा, फॉर्मूला लगाएंगे। हमें ए दिया गया है that is one, D common difference क्या हो गया दो, ठीक है। एंड लास्ट टर्म जो है टी एन क्या हो गया, वो है 75, ठीक है। तो हमें बस एन फाइंड आउट करना है ना, यही ना फॉर्मूला है। तो टी एन का हम लोग फॉर्मूला लिखेंगे, ठीक है, a plus n minus one d, T N कितना दिया हुआ है 75, ए कितना है 1, फिर टू एन माइनस टू हो जाएगा, ठीक है। तो two n minus one is equal to seventy five, that is two n is equal to seventy six, n is equal to what thirty eight, ठीक है। तो n is equal to thirty eight, that is option number D is our correct answer, ठीक है। तो इससे एग्जैक्टली हमारा एन का वैल्यू निकल आएगा, ठीक है। तो ये फॉर्मूला ज़्यादा यूज कीजिएगा, मैनुअली काउंट करने जाएंगे तो रॉन्ग होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 8 पे चलते हैं कि if tan theta is 15, 8 tan theta is 15, then find the value of sine theta minus cos theta. ये भी बहुत आसान सा क्वेश्चन है, इसके लिए एक छोटा सा एक डायग्राम बना लीजिए तो आसान रह जाएगा, ठीक है। तो tan 8 tan theta is equal to 15, मतलब हम लोग क्या लिख सकते हैं, that is tan theta is equal to पंद्रह बाई आठ, ठीक है। और 15 क्या हो जाएगा, फॉर्मूला अगर पता है turning permanently black, that is perpendicular by base, ठीक है। तो 15 और 8 हमें हाइपो, क्योंकि ये राइट एंगल ट्रायंगल है तो हाइपोटेन्यूज निकालना है, तो 15 का स्क्वायर प्लस 8 का स्क्वायर, मैं स्टेप जंप कर रहा हूँ, इसको आप सॉल्व करेंगे, 15 का स्क्वायर प्लस 8 का स्क्वायर हो जाता है root two eighty nine, that is 17 का स्क्वायर होता है, तो हमारा हाइपोटेन्यूज 17 आ गया। अब हम साइन थीटा क्या होगा, sine theta minus cos theta का वैल्यू निकालना है, तो sine theta means some people have, that is perpendicular by hypotenuse and cos theta का क्या होगा, तो base by hypotenuse, that is आठ बाई सत्रह, ठीक है। तो 17 एलसीएम हो जाएगा और ये आ जाएगा हमारा 7, तो सेवन बाई सत्रह हो जाएगा हमारा answer, that is option number A is our correct answer. Next हम लोग क्वेश्चन नंबर 9 पे चलते हैं कि the pair of linear equation x plus two y is equal to 5 and three x plus twelve y is equal to ten has what? Unique solution, no solution, more than two solution, infinitely many solution. हाँ, इस, इस टाइप ऑफ क्वेश्चंस भी आने के बहुत चांसेस रहेंगे, तो आपको अगर सॉल्यूशंस के जो कंडीशंस है अगर पता होगा तो बहुत इजीली सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। तो देख सकते हैं कि a one by a two क्या है और b one by b two and c one by c two, ये करके हम लोग देखते हैं। तो ए वन क्या है हमारा 1, ए टू है 3, बी वन क्या है 2 और बी टू है 12, सी वन क्या है 5 और ये है 10। तो वन बाई थ्री इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो वन बाई छः हो जाएगा, वन बाई छः not equal to one by six, ठीक है, तो यहाँ पर देख सकते हैं कि वो A one by A two is not equal to B one by B two. So ये कब होता है, तो ये यूनिक सोल्यूशन में होगा। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो करेक्ट आंसर होगा, मतलब एक ही सोल्यूशन मिलेगा। ठीक है, यूनिक सोल्यूशन होगा। फिर हम लोग क्वेश्चन नंबर टेंथ पे चलते हैं कि in the given figure if triangle A C B is similar to A P Q, B A is 6 centimeter, B C is 8 centimeter, P Q is 4 centimeter, then the length of A Q. मतलब हमें AQ का लेंथ फाइंड आउट करना है। ठीक है, तो AQ का लेंथ फाइंड आउट करना है तो बस हम लोग वही थेल्स थ्योरम वाला हम लोग प्रॉपर्टी लगाएंगे यहाँ पर। तो क्या हो जाएगा, हम लोग लिख सकते हैं that is A B, A B by B C is equal to A Q by P Q. ठीक है, तो ए बी क्या है हमारा, ए बी है हमारा 6 और ये है 8 और ए क्यू तो हमें निकालना है और ये हो गया 4। तो इसको जस्ट हम लोग सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा six into four by eight that is, और ये ऐसे करेंगे तो 3, तो हमारा ए क्यू जो निकल आएगा वो 3 सेंटीमीटर। बहुत इजी क्वेश्चन है ये, आप ये क्वेश्चन ओरली भी कर सकते हैं क्योंकि एमसीक्यू क्वेश्चन है तो जस्ट हमें ऑप्शन ही क्लिक नहीं होंगे, कुछ स्टेप दिखाने की जरूरत नहीं है। फिर हम लोग क्वेश्चन नंबर 11 पे आ जाते हैं कि in the given figure D is parallel to B C and A D by D B. ठीक है, ए डी बाई डी बी दिया गया है थ्री बाई फाइव। ठीक है, ये भी बहुत वैसा ही क्वेश्चन है कि if A C is equal to 4.8, पूरा लेंथ दिया हुआ 4.8, ठीक है, तो find the length of A E दिया गया। मान लेते हैं ए ई का लेंथ एक्स है, ठीक है, तो ई सी क्या हो जाएगा, E C will be 4.8 minus x, है ना। If A E is x और ए सी टोटल है 4.8, तो मतलब ई सी आ गया हमारा 4.8 माइनस एक्स। फिर थेल्स थ्योरम लगाएंगे हम लोग तो थ्री बाई फाइव क्या हो जाएगा, हम लोग लिख सकते हैं x is x by four point eight minus x. ठीक है, अब क्रॉस मल्टीप्लाई होगा, ठीक है, तो ये हो जाएगा, कितना हो जाएगा, तो थ्री इंटू फोर पॉइंट एट कितना होता है, तो ये 14.4 हो जाएगा। ठीक है, माइनस थ्री एक्स और इधर में हो गया फाइव एक्स, तो इधर थ्री एक्स इधर आ जाएगा तो एट एक्स हो जाएगा और 14.4 that is x is equal to what, 1.8। ठीक है, 1.8 सेंटीमीटर हमारा आंसर आ जाएगा। हमें एक्स ए ई का लेंथ फाइंड आउट करना है तो एक्स आ गया। तो बहुत ध्यान से पढ़िएगा कि ए ई का लेंथ फाइंड आउट करना है कि ई सी का लेंथ करना है। ठीक है, तो 1.8 our correct answer, that is option number B is our correct answer. Next हम लोग क्वेश्चन नंबर 12 पे चलते हैं कि if radius of the circle is 3 centimetre, tangent drawn from an external point to the circle is 4 centimeter, then the distance from the center of circle to the external point is what?
ठीक है, तो ये फिगर मैंने बना दिया है, अटैच किया हुआ ऑलरेडी, इसीलिए आपको बहुत आसान लग रहा होगा। तो सबसे मेन इस प्रॉब्लम का है कि आपको फिगर ड्रॉ अच्छे से करना है। अगर फिगर आपका करेक्ट है तो आंसर तो बहुत ईजी निकल आएगा। ठीक है, तो रेडियस दे दिया गया है थ्री सेंटीमीटर और टेंजेंट वहां से दिया हुआ है फोर सेंटीमीटर। ठीक है, और बस हमें ओपी जो लेंथ है वो निकालना है, जो हम लोग पाइथागोरस थ्योरम से लगाएंगे तो ये फाइव सेंटीमीटर आ जाएगा। तो इसका ये क्वेश्चन का सबसे मेन ट्रिक था कि डायग्राम अगर सही बना होगा तो आसानी से ये आंसर निकल आएगा। तो option number C is our correct answer. फिर क्वेश्चन नंबर थर्टीन पे चलते हैं। The difference between the circumference and the radius of a circle is thirty seven centimetre. The area of the circle निकालना है। ठीक है, तो सर्कमफरेंस ऑफ द सर्कल क्या होता है, तो वो होता है two pi r and radius और डिफरेंस क्या है, minus radius is equal to thirty seven, है ना। तो हम लोग क्या ले सकते हैं, कॉमन आर कॉमन ले सकते हैं, तो two pi minus one is equal to thirty seven. ठीक है, तो हम लोग इसको सॉल्व अगर कर लेते हैं तो टू पाई को हम लोग क्या लिख सकते हैं, forty four upon seven minus one. ठीक है, r is equal to thirty seven. ठीक है, तो आर क्या हो जाएगा, thirty seven into seven divided by forty four minus seven कितना होता है, तो थर्टी सेवन, ये थर्टी सेवन थर्टी सेवन कट गया, आर आ गया सेवन। हमें निकालना है area of the circle, that is pi r square formula है, तो twenty two by seven into seven into seven that is seven seven cut गया, ट्वेंटी टू इंटू सेवन कितना होता है one fifty four, that is option number C is our correct answer. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पे चलते हैं। ये क्वेश्चन भी कुछ हद तक बहुत ट्रिकी है एंड मैक्सिमम स्टूडेंट इसको स्किप करने चाहेंगे। ठीक है, तो इस क्वेश्चन को कैसे डील करना है, देखिए कि ये स्टैटिस्टिक्स है कि if X I if X I are the mid points of the class interval of the group data and F I's are the corresponding frequencies and X bar is the mean. ठीक है, तो एक्स आई आ गया हमारा जो मिड पॉइंट होता है क्लास इंटरवल्स का, एफ आई दे दिया गया फ्रीक्वेंसी, ठीक है, और हमें मीन भी दिया गया है, mean is what x bar दिया गया है। ठीक है, तो हमें इसका वैल्यू निकालना है इस इक्वेशन का। तो हम लोग ने पढ़ा क्या है कि मीन का जो फॉर्मूला होता है x bar is equal to summation of what X I F I, ठीक है, एफ आई बाई एन। ठीक है, इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, that is summation of X I F I is क्या होगा, एक्स बार इंटू एन लिख सकते हैं। अब इस इक्वेशन को ही अगर हम लोग तोड़ते हैं तो क्या बनेगा, summation F I X I minus summation X bar, है ना। और एफ आई एक्स आई क्या है, हम लोग ने निकाला, ये वैल्यू नहीं होता है, ये वैल्यू यहाँ पर पुट करेंगे तो क्या होगा, X bar minus X bar N minus summation of X bar. और समेशन ऑफ एक्स बार ही क्या होता है, वही होता है समेशन ऑफ एक्स बार या फिर हम लोग जिसको मीन कहते हैं तो वो यही होता है, ठीक है। तो X bar N minus X bar N, ये दोनों कैंसिल आउट हो जाएगा, आंसर क्या आएगा, जीरो आएगा, ठीक है। तो ये आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर ए। तो अगर आपको ये पता हो मीन कैसे निकाला जाता है, फॉर्मूला क्या है, तो ये क्वेश्चन आप आसानी से कर सकते हैं। अगर आपको ये पता होता है कि समेशन ऑफ एक्स बार का मतलब summation of, sorry X bar into N होता है, तो आप इजीली इस क्वेश्चन को कर सकते हैं, नहीं तो ये क्वेश्चन सॉल्व करना बहुत मुश्किल हो जाएगा, ठीक है। तो ये क्वेश्चन भी, इस टाइप ऑफ क्वेश्चन भी स्टैटिस्टिक्स से आ सकता है, तो सबको स्टैटिस्टिक्स ईजी लगता है लेकिन बहुत ट्रिकी दिया जा सकता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम लोग चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 15। ये बहुत बहुत इजी क्वेश्चन है, बच्चों वाला क्वेश्चन है कि the sum of two numbers is 137 and the difference is 43, write the situation can be algebraically represented, ठीक है ना। तो क्योंकि सिलेबस चेंज हुआ है तो बहुत ज़्यादा ग्राफिकली रिप्रेजेंटेशन ऐसा कुछ अभी दिया नहीं है, सिर्फ एल्जेब्रिकली रिप्रेजेंट करने के लिए ही दिया गया है आपके नए सिलेबस में। तो इसका इक्वेशन क्या होगा, सम ऑफ टू नंबर्स, मान लेते दो नंबर्स एक्स है और एक वाई है, तो सम क्या हो जाएगा x plus y is equal to one thirty seven और डिफरेंस क्या हो जाएगा x minus y is equal to forty three. तो कौन सा ऑप्शन हो रहा है, तो option number C is our correct answer, ठीक है। बहुत बहुत ईजी था ये। फिर क्वेश्चन नंबर 16 भी कुछ हद तक ईजी है, the smallest odd composite number. अगर बहुत स्टूडेंट को पता ही नहीं होगा कंपोजिट नंबर तब तो कर ही नहीं सकेंगे, ठीक है। तो कंपोजिट नंबर वैसे नंबर्स होते हैं जिनके पास में तीन फैक्टर्स होते हैं, एक तो खुद वो नंबर, ठीक है, फिर एक होता है वन, एक वो खुद नंबर इटसेल्फ द नंबर, और उसके अलावा भी एक फैक्टर होना चाहिए, उसको हम लोग कहते हैं कंपोजिट नंबर। मतलब मिनिमम थ्री फैक्टर्स होने चाहिए, उससे ज़्यादा हो जाए तो चलेगा, ठीक है। तो जब से सबसे स्मॉलेस्ट कंपोजिट नंबर बेसिकली उसको हम लोग फोर कहते हैं ना। फोर का कौन कौन सा फैक्टर है, तो वन है, फिर वो खुद भी है, फोर भी फैक्टर है और टू भी है। तो ये फोर जो होता है सबसे स्मॉलेस्ट कंपोजिट नंबर है, लेकिन ये ऑड नहीं है, ये तो इवन है। हमें ऑड चूज करना है तो देख सकते हैं ये तीनों ही, ये चारों ही ऑप्शन क्या है, ये ऑड है। लेकिन थ्री जो है वो ऑब्वियसली स्मॉलेस्ट तो नहीं है, ये है ही नहीं। इसका फैक्टर क्या होगा, वन और थ्री है, ठीक है। नाइन का फैक्टर देखते हैं तो नाइन का फैक्टर कितना है, तो वन भी है, नाइन भी है, थ्री भी है, तो हाँ ये हो सकता है शायद। फिर फाइव का क्या है, तो ओनली वन कॉमा फाइव होगा, और सेवन का क्या है, वन कॉमा सेवन होगा। तो option number that is B nine जो है वो करेक्ट आंसर होगा, क्योंकि इसके पास ही तीन से ज़्यादा फैक्टर है। तो ऐसे क्वेश्चंस भी आ सकते हैं, बहुत ईजी है लेकिन पता ज़रूर होना चाहिए। फिर क्वेश्चन नंबर सत्रह देखते हैं।
ये भी काफ़ी ट्रिकी क्वेश्चन है। तो मैं बोल रहा हूँ ना कि लगभग ट्वेंटी क्वेश्चन में से ऐसे तीन से चार क्वेश्चन ऐसे होंगे जो थोड़े बहुत ट्रिकी होंगे और चार पांच क्वेश्चन ऐसे होंगे जो बहुत बहुत ईजी होंगे और बाकी जो दस बच गए वो थोड़े बहुत एवरेज टाइप ऑफ क्वेश्चंस होंगे। ठीक है, तो ऐसा क्वेश्चन बनाया जाएगा कि सबके लिए इजी हो, सूटेबल हो और जो कमज़ोर स्टूडेंट हो वो भी पास हो सके। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर सत्रह क्या बोलता है कि if alpha and beta are the zeros of the polynomials f x, ये दिया गया equation, such that alpha plus one into beta plus one is equal to zero, then c is equal to, हमें c का वैल्यू निकालना है। तो सबसे पहले इस इक्वेशन को देखते हैं। इस इक्वेशन को अगर हम लोग देखें तो f x is equal to x square minus p x plus one minus c, इसको और सॉल्व करते हैं तो x square minus p x minus p, ठीक है, माइनस सी। तो हम लोग इसको क्या लिख सकते हैं, x square minus p x minus p plus c bracket में ये लिख सकते हैं ना। ठीक है, तो अब हम लोग को पता है, ये लोग, ये तो हम लोग ने पढ़ा ही है, alpha plus beta product, sorry sum of the zeros क्या होता है, तो वो होता है माइनस बी बाई ए। तो बी क्या है, बी क्या है हमारा माइनस पी, ठीक है, एंड ए है हमारा वन, तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा तो पी हो गया आंसर। फिर प्रोडक्ट ऑफ द जीरोस क्या होता है, अल्फा बीटा, ये होता है व्हाट, सी बाई ए। तो सी क्या है हमारा minus p plus c bracket में divided by one, that is minus p plus c. ठीक है, ये हमारा दो वैल्यूज निकल गए। अब हम लोग को इस इक्वेशन में, इस इक्वेशन को देखना है कि alpha plus one, alpha plus one whole into beta plus one is equal to zero. तो अल्फा, इसको आप लोग मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या होगा, alpha beta plus alpha plus beta plus one is equal to zero. तो alpha beta that is product, product of the zeros का वैल्यू क्या आया, माइनस पी प्लस सी, और alpha plus beta sum of the zeros का वैल्यू क्या आया, तो पी आया, और plus one is equal to zero. तो minus p plus p cancel out हो जाएगा, बचेगा क्या, सी। ठीक है, सॉरी ये ब्रैकेट में था, है ना, सॉरी ये क्या, ये ब्रैकेट में था ना, तो ये हो जाएगा minus c plus one is equal to zero. तो minus c is equal to minus one, तो माइनस माइनस कैंसिल, तो सी का वैल्यू क्या आ जाएगा, वन आ जाएगा। तो बहुत ध्यान से करना पड़ेगा, नहीं तो आंसर जो है आपका माइनस वन भी आ जाएगा। तो इसका आंसर जो होगा option number A, that is C is equal to one होगा आंसर, ठीक है। फिर हम लोग क्वेश्चन नंबर 18 पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 18 क्या है? द क्वेश्चन नंबर 18 क्या है? Two cones have their height in the ratio of ratio of one is to four and the radii का रेशियो दिया है फोर इज टू वन। हमें निकालना है the ratio of their volumes. तो वॉल्यूम का फॉर्मूला क्या है, मान लेते हैं वी वन है और वी टू है। तो वॉल्यूम क्या होता है, one by three pi r square h, है ना, कोन का है तो ये कोन का पूछा गया तो one by three pi r square h. तो one by three pi r one square h one और डिवाइडेड बाई क्या हो जाएगा, one by three pi r two square h two. तो one by three pi cancel out हो जाएगा, ठीक है। आर वन क्या है हमारा रेडियस, तो रेडियस क्या है फोर, तो फोर का स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। और एच वन क्या है, तो एच वन है हमारा वन, ठीक है, तो one. And second is R two क्या है हमारा, आर टू है हमारा वन, वन का स्क्वायर इंटू एच टू क्या है तो हमारा फोर, ठीक है। तो फोर का स्क्वायर क्या होगा, सोलह इंटू वन सोलह, और वन का square one into four that is four, सोलह is to four that is four is to one हो जाएगा हमारा आंसर, ठीक है। तो option number B is our correct answer. तो ये भी बहुत इजी क्वेश्चन था। क्वेश्चन नंबर 19 पे मूव करते हैं। ये कुछ क्वेश्चन है असर्शन रीजनिंग के, तो ये भी बहुत आसान सा ही है। देख सकते हैं कि असर्शन दिया गया कि if the circumference of the circle is 176 centimetre then its radius is 28 centimetre. क्या ये स्टेटमेंट सही है? तो circumference 2 pi r is equal to what, 176, तो रेडियस क्या दिया गया 28, that is 2 into twenty two by seven into twenty eight, into four करेंगे ये हो जाएगा 8, तो 22 इंटू एट, हाँ 176 ही होता है। असर्शन सही है। और रीजन क्या है, circumference is equal to two pi into radius, हाँ ये दोनों ही सही है। और ये जो रीजन है करेक्ट भी है असर्शन का, तो ऑप्शन नंबर ए जो है वो करेक्ट आंसर बन जाएगा। That is both assertion and reason are true and reason is the correct explanation of the assertion, ठीक है। फिर क्वेश्चन नंबर 28 पे चलते हैं कि असर्शन दिया गया कि root two is an irrational number, ठीक है। तो ये क्या सही है? हाँ बिल्कुल, root two is an irrational number, ठीक है। And if p be a prime number then root p is an irrational number. हाँ, जैसे कि टू भी एक प्राइम नंबर है तो वो भी एक इरेशनल नंबर है, रूट थ्री ये भी एक इरेशनल नंबर है, लेकिन रूट फोर इरेशनल नंबर नहीं है, तो ये प्राइम नंबर जैसे रूट फाइव ये भी इरेशनल नंबर है, है ना। तो ये क्या हो जाएगा, दोनों ही करेक्ट है ना, असर्शन और रीजन भी करेक्ट है एंड जो रीजन है वो भी correct explanation of the assertion है, ठीक है। तो option number A is our correct answer, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग लगभग सारे 20 क्वेश्चंस डिस्कस कर चुके हैं और उम्मीद करता हूँ आप सभी के क्वेश्चंस के जो आंसर्स है वो मैच हुए होंगे। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग और भी बहुत सारे क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे, बेसिकली लॉन्ग क्वेश्चन जो कि 2 मार्क्स, 3 मार्क्स, फोर, 4 मार्क्स के टाइप के होंगे, उसको हम लोग डिस्कस करेंगे। तो नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर देखिएगा। अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो, हेल्पफुल हो, तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, कमेंट करके बताइए कोई सजेशंस हो, एंड शेयर एंड सब्सक्राइब कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye bye, जय हिंद।